सितंबर उन्नीस सौ पचानवे बेंगलोर आश्रम से गुरुदेव का तेरहवां ज्ञान पत्र है। शीर्षक है, झूठ बोलने वाला निर्दोष होता है, मासूम होता है। गुरुदेव कहते हैं, एक प्रिय व्यक्ति जिस पर तुम विश्वास करते हो, तुमसे झूठ बोलता है और तुम उसका झूठ पकड़ लेते हो, तब तुम कैसा महसूस करते हो? दुखी, क्रोधित, ठगा हुआ, निराश, करुणामय, नीचा दिखा दिया, सम्मान की हानि होती है, अचंभित, झटका सा लगता है, शर्मिंदगी होती है। गुरुदेव कहते हैं, अभी जब किसी ने मुझसे झूठ बोला तो मुझे खुशी हुई, ज़्यादा प्रेम महसूस हुआ, क्योंकि वो झूठ बोलने में निपुण नहीं थे। अगर वो झूठ बोलने में निपुण होते तो वो पकड़े नहीं जाते। मैंने सोचा वो निर्दोष है कि उससे अच्छे से झूठ भी नहीं बोल सकता। उसने झूठ बोला और पकड़ा गया। अगर वो पकड़ा नहीं जाता तब तुम कैसे जान पाते कि वो झूठा है? तो एक झूठ बोलने में निपुण व्यक्ति को आप सच में कभी भी जान ही नहीं पाओगे। व्यक्ति जिसे तुम झूठा बोल रहे हो वो झूठ बोलने में निपुण नहीं है और वो निर्दोष है, है ना? तो तुम्हें इन सभी मानसिक जिम्नास्टिक्स से गुजरने की जरूरत नहीं है। बजाय इसके प्रेम में गल जाओ, घुल जाओ। जय गुरुदेव।